जय माता दी। साथियों, आज एक बहुत ही सुंदर पौधे की बात करते हैं, जिसका नाम Calliandra है। Calliandra शब्द ग्रीक शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है प्यारी चीज। यह एक सजावटी पौधा है और इसे पाउडर पफ पौधा भी कहते हैं। यह landscaping में बगीचों की सुंदरता बढ़ाने में काम आता है और तेजी से बढ़ने वाला सदाबहार पौधा है। फूलों वाला छोटा यह पेड़ मध्य और दक्षिणी अमेरिका का मूल निवासी है और इसकी ऊंचाई अपने मूल स्थानों में 15 मीटर तक हो जाती है। इस पौधे के फूलों में बहुत से पुंकेसर होते हैं, स्टेमन होते हैं, पतले पतले, गुच्छा सा लगता है और यह ज़्यादातर बसंत और गर्मी में खिलता है। वैसे यह सभी मौसमों में पौधा कुछ कम खिलता रहता है। इस पौधे के फूल चटकीले लाल रंग के, पिंक कलर के, सफ़ेद कलर के होते हैं और यह फूल तितलियों को, मधुमक्खियों को और हमिंग बर्ड्स को आकर्षित करते हैं। Calliandra के पौधे को बीज से और कटिंग से बढ़ाया जाता है। इसे धूप चाहिए और well drained मिट्टी चाहिए, पोरस मिट्टी, regular पानी चाहिए इसे और इसकी शेप बनाए रखने के लिए इसे कटिंग pruning भी चाहिए। इस पौधे के अनेक फायदे हैं। इसका ईंधन में इस्तेमाल किया जाता है, इससे हरी खाद बनती है, पशुओं के लिए चारे में यह पौधा काम आता है। इसकी पत्तियों में प्रोटीन होता है पशुओं के लिए, दुधारू पशुओं के लिए खास तौर पे। इस पौधे को मिट्टी के कटाव को रोकने के लिए भी लगाया जाता है क्योंकि इसकी जड़ें गहरी होती हैं। सभी पौधों की तरह Calliandra का पौधा हवा को शुद्ध तो करता ही है, इसमें अनेक औषधीय गुण भी होते हैं। साथियों, मेरे साथ ऐसे ही सुंदर सुंदर पौधों को पहचानने के लिए और इनकी जानकारी पाने के लिए please like, share and subscribe this channel. जय माता दी।